तो आखिरकार डुअल रियर कैमरा से लैस nokia ने अपना flagship smartphone Nokia 8 India में लॉन्च कर दिया। इस फोन की कीमत है 36,999 रुपये। अगर आप देखेंगे तो इस प्राइस रेंज में मार्केट में ऑलरेडी एक स्मार्टफोन अवेलेबल है जो कि डुअल रियर कैमरा के साथ साथ आपको दमदार specification भी मुहैया कराते हैं। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ OnePlus 5 की, और उसको हम flaghship killer भी कहते हैं। ऐसे में अब आपके पास दो ऑप्शंस हैं कि flagship phone लिया जाए या फिर flaghship killer लिया जाए। तो आइए देखते हैं इन दोनों फोन्स का एक comparison overview, specs based comparison overview है जिसमें हम जानने की कोशिश करेंगे कि कौन सा फोन बेहतर है। Let's take a look. सबसे पहला पॉइंट है डिजाइन और डिस्प्ले। अब अगर आप डिजाइन वाइज देखेंगे तो हालांकि दोनों ही फोन्स फुल मेटल बॉडी के हैं, पकड़ने पर आपको प्रीमियम फील भी देंगे, पर इनमें कुछ नयापन नहीं है। पर अगर आप मेरी राय मांगेंगे तो मैं आपसे कहूंगा कि मुझे nokia 8 ही पर्सनली पसंद आया, क्योंकि एक तो वो कॉम्पैक्ट है, साथ ही साथ उसमें स्प्लैश प्रूफ फीचर भी दिया है, जबकि OnePlus 5 देखने में अपने पुराने फ़ोन्स यानी OnePlus 3 और OnePlus 3T की तरह ही लगता है और इसमें स्प्लैश प्रूफ फीचर भी नहीं है। ऐसे में ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपको बड़ी स्क्रीन साइज वाला फ़ोन चाहिए या फिर कॉम्पैक्ट फ़ोन चाहिए। पर जब बात आएगी डिस्प्ले की तो nokia 8 definitely एक विनर माना जाएगा, क्योंकि इसमें आपको 5.3 इंच का क्वाड HD resolution वाला डिस्प्ले मिल रहा है, जबकि OnePlus 5 में 5.5 इंच का फुल HD resolution वाला डिस्प्ले दिया है। पर यहाँ पर भी एक कैच है, जैसे कि nokia 8 में आपको LCD display मिलता है तो OnePlus 5 में आपको ऑप्टिक AMOLED वाला डिस्प्ले मिलता है। ऐसे में अगर आपको शानदार कलर्स वाला फ़ोन चाहिए तो आप OnePlus 5 को कंसिडर कर सकते हैं, और अगर आपको ज़्यादा डिटेलिंग वाला फ़ोन चाहिए तो आप nokia 8 को कंसिडर कर सकते हैं। पर आपको बता दूं कि अगर आप VR headset का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं तो nokia 8 ही आपके लिए ठीक रहेगा, क्योंकि उसमें आपको ज़्यादा डिटेलिंग की ज़रूरत पड़ती है। कैमरास, अब अगर आप देखेंगे तो दोनों ही फ़ोन में आपको डुअल रियर कैमरा मिलता है, लेकिन इनकी क्वालिटी में बहुत ज़्यादा अंतर है। आपको बता दूं कि OnePlus 5 में आपको मिलेगा 16 मेगापिक्सल प्लस 20 मेगापिक्सल का रियर कैमरा, जिसमें से एक सेंसर टेलीफोटो है, यानी आपको उसमें ऑप्टिकल 2x zoom मिलता है और उसी से आप बोके इफेक्ट वाली पिक्चर्स भी क्लिक कर पाते हैं। तो वहीं nokia 8 में आपको मिलते हैं 13 मेगापिक्सल के डुअल रियर कैमरास, जिसमें से एक सेंसर RGB है और दूसरा सेंसर मोनोक्रोम है, यानी ये लेंस जो है ज़्यादा लाइट कैप्चर करता है और आपको ज़्यादा डिटेल पिक्चर क्वालिटी देता है। अब इनकी पिक्चर क्वालिटी की बात करेंगे तो हमारे review में OnePlus 5 ही बेहतर साबित हुआ। हालांकि लो लाइटिंग सिचुएशन में nokia 8 थोड़ा सा आगे निकल गया, पर अगर आप ओवरऑल देखेंगे तो OnePlus 5 ही कैमरा के मामले में लीडर है। इनफैक्ट अगर आप इनके फ्रंट कैमरास भी देखेंगे तो OnePlus 5 में आपको मिलता है 16 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा, जो कि nokia के 13 मेगापिक्सल फ्रंट कैमरा से बेटर है। हार्डवेयर, अब इस सेगमेंट के बारे में मुझे लगता नहीं कि आपको बताने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, क्योंकि आपको पता ही है कि दोनों ही फोन्स में आपको snapdragon 835 चिपसेट मिलता है, जो कि टॉप नॉच परफॉर्मेंस मुहैया कराते हैं और इसी वजह से दोनों फोन्स आपको एक समान परफॉर्मेंस ही देंगे। अब हालांकि OnePlus 5 में आपको 8GB की रैम और 128GB की इंटरनल स्टोरेज मिलेगी, पर nokia 8 किसी मामले में पीछे नहीं है। भले ही उसमें आपको 4 GB की रैम और 64 GB की इंटरनल स्टोरेज मिल रही हो, लेकिन आप उसकी स्टोरेज को एक्सपैंड कर सकते हैं और 4 GB की रैम भी आपको मल्टीटास्किंग में ज़रूर हेल्प करेगी। बैटरी देखा जाए तो OnePlus 5 में 3300 mAh की बैटरी दी है, जबकि nokia 8 में है 3090 mAh की बैटरी। लेकिन इन दोनों फ़ोन्स की बैटरी आपको एक समान बैकअप ही देती है। हमारे टेस्ट में दोनों फ़ोन्स मीडियम यूसेज पर पूरा दिन सर्वाइव कर पाए। साथ साथ आपको बता दूं कि आपको इन दोनों फ़ोन में फास्ट चार्जिंग सपोर्ट भी मिल रहा है, जहां nokia में आपको मिलता है 3.0 क्विक चार्ज सपोर्ट, तो OnePlus 5 में दिया है डैश चार्जिंग सपोर्ट। सॉफ्टवेयर, अब हर सेगमेंट की तरह इस सेगमेंट में भी ये दोनों फ़ोन्स एक दूसरे को तगड़ा कंपटीशन देते हैं, क्योंकि nokia 8 में आपको मिलता है स्टॉक एंड्रॉयड, तो OnePlus 5 में आपको मिलता है ऑक्सीजन OS, जो कि नियर स्टॉक एंड्रॉयड ही है। और इसी वजह से ये दोनों फ़ोन्स के सॉफ्टवेयर परफेक्टली ऑप्टिमाइज हैं और आपको अच्छी परफॉर्मेंस भी देते हैं। साथ साथ बता दूं कि दोनों फ़ोन की कंपनियों ने यह भी अनाउंस किया है कि आपको बहुत जल्द इनमें एंड्रॉयड ओरियो की अपडेट भी मिल जाएगा। वर्डिक्ट, अब क्योंकि दोनों ही फ़ोन्स एक दूसरे को हेड टू हेड कंपटीशन देते हैं, इसलिए एक best phone चूज करना थोड़ा सा मुश्किल है। पर फिर भी मैं आपको बता दूं कि nokia 8 को आप उसके compact size, quad HD resolution display और स्प्लैश प्रूफ फीचर की वजह से खरीद सकते हैं। लेकिन अगर आपको एक अच्छे कैमरा वाला फ़ोन और 8 GB की रैम चाहिए तो आप OnePlus 5 को भी कंसिडर कर सकते हैं। ये था इन दोनों फ़ोन्स का एक छोटा सा comparison overview. अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। और हाँ, अगर आप मुझसे पर्सनली चैट करना चाहते हैं तो आप मेरे ट्विटर पे मुझसे जुड़ सकते हैं। मेरा ट्विटर आईडी है @keshavkhera। Until then, this is Keshav Khera signing off.